नमस्कार, मैं हूं साहेब अली और आप देख रहे हैं Live Cities dot in. Bihar में नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav की संविधान बचाओ न्याय यात्रा पार्ट टू कल से शुरू होने जा रही है। 21 अक्टूबर छपरा की जमीन तय की गई है जहां से ये संविधान बचाओ न्याय यात्रा की शुरुआत होगी। न्याय यात्रा अभी शुरू नहीं हुई है, लेकिन विरोधी इस पर हमला जरूर बोल रहे हैं। पार्टी के JDU के प्रवक्ता हैं Neeraj Kumar, एमएलसी भी हैं पार्टी के। उन्होंने Tejashwi Yadav पर तंज कसा है। उन्होंने कहा है कि पहले तेजस्वी अपने पार्टी का संविधान बचाएं, फिर संविधान बचाओ न्याय यात्रा करेंगे। आरजेडी के नेता और पूर्व उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav रविवार यानी 21 अक्टूबर को छपरा से अपनी संविधान बचाओ न्याय यात्रा पार्ट टू की शुरुआत करेंगे। अब इस पर बिहार में राजनीति तेज हो गई है। उनकी यात्रा शुरू होने से पहले ही JDU की ओर से उन पर हमला बोला गया है। JDU की ओर से एक खुला पत्र जारी किया गया है जिसमें लिखा गया है कि अपनी पार्टी का संविधान बचाएं Tejashwi Yadav, ये नसीहत भी दी गई है उनको। JDU के प्रवक्ता और विधान पार्षद Neeraj Kumar ने पत्र में तेजस्वी को गोपालगंज दौरे में हृदयानंद चौधरी के परिजनों से मिलने की सलाह देते हुए कहा है कि इस व्यक्ति ने आपके परिजनों को पटना में कीमती जमीन दान दी है। उन्होंने कहा कि चौधरी ने आपके परिजनों को पटना के दानापुर में करीब सात दशमलव सात पाँच डिसमिल जमीन दान में दे दी। रेल मंत्री रहते हुए लालू प्रसाद ने इन्हें रेलवे में खलासी पद पर नौकरी दिलाई थी, जिसके एवज में उनके नाम से बेनामी संपत्ति लिखवाई गई और फिर से उसे उपहार स्वरूप वापस कर लिया गया। उन्होंने सवालिया लहजे में कहा है कि संविधान के तहत आपके पिता लालू प्रसाद को न्यायपालिका ने चुनाव लड़ने से अयोग्य घोषित कर दिया है, जबकि आरजेडी के अध्यक्ष अभी भी वही हैं। ऐसे में संविधान की मूल आत्मा की रक्षा के लिए आप अपने पिता को पार्टी से बर्खास्त करेंगे। जब आप अपनी पार्टी में ही संविधान के अनुसार कार्य नहीं कर सकते तो संविधान बचाओ न्याय यात्रा कैसी? ये सवाल Neeraj Kumar ने उठाया है। खुला पत्र लिखते हुए ये सवाल उन्होंने पूछा है Tejashwi Yadav से। गोपालगंज को शक्तिपीठ थावे मंदिर की धरती बताते हुए नीरज ने ऐसे स्थानों पर उन्हें उनके निजी सचिव और देह व्यापार के आरोपी मणि यादव के साथ नहीं ले जाने की सलाह दी है। जाहिर है कि Tejashwi Yadav की संविधान बचाओ न्याय यात्रा का मेन थीम जो है वो नीतीश सरकार की पोल खोलना है, लेकिन उससे पहले ही नीतीश सरकार ने उन्हें संविधान का मतलब समझा दिया है और कहा है कि सबसे पहले वो अपने पिता और आरजेडी के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव को संविधान के नाम पर पार्टी से बेदखल करें, यानी कि बर्खास्त कर दें, उसके बाद फिर संविधान बचाओ न्याय यात्रा पर निकले। आप Live Cities के साथ बने रहिए। हम आपको बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार अपडेट रख रहे हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पर जाइए, उसको सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ हमारे Facebook पेज को भी जरूर लाइक करें ताकि आपको खबरों से जुड़ी हर नोटिफिकेशंस मिलती रहे।